हेलो स्टूडेंट्स, मैं संजीव कुमार oblypreps में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पुनः UPP MISSION 18-19 में उपस्थित हैं। आज का हमारा जो चैप्टर है वो है समास। समास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आज हम पुनः चर्चा करेंगे। ठीक है, समास से संबंधित पहला प्रश्न है, ये कह रहा है समास के भेद होते हैं। समास के भेद होते हैं। ए ऑप्शन कह रहा है 5, बी कह रहा है 6, सी 4 और डी 8। तो स्टूडेंट्स, हम आपको बताना चाहेंगे कि समास के 6 भेद होते हैं। पहला अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास और बहुव्रीहि समास। ठीक है, समास के 6 भेद होते हैं। तो इस प्रश्न का जो ऑप्शन बी है वो सही है। ठीक है, देखते हैं प्रश्न नंबर 2। ये कह रहे हैं अव्यय की प्रधानता रखने वाला समस्त पद है। अव्यय की प्रधानता रखने वाला समस्त पद है। ए ऑप्शन कह रहा है अव्ययी भाव, बी कह रहा है तत्पुरुष, सी कह रहा है कर्मधारय, डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो हम आपको बताना चाहेंगे कि अव्यय की प्रधानता रखने वाला अव्ययी भाव समास होता है जिसमें अव्यय की प्रधानता होती है। ठीक है, तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए सही है। इसके बाद प्रश्न नंबर 3, ये कह रहा है कि तत्पुरुष के भेद होते हैं। तत्पुरुष के भेद होते हैं। ए ऑप्शन 5, बी 6, सी 4 और डी 3। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि तत्पुरुष समास के 6 भेद होते हैं। आपने पढ़ा होगा, कारक पढ़े होंगे, तो कारक जो होते हैं 8 होते हैं। और यहां तत्पुरुष समास में 2 कारक नहीं पाए जाते हैं, एक कर्ता कारक नहीं पाया जाता है और दूसरा संबोधन कारक नहीं पाया जाता है। ठीक है, बाकी के 6 कारक जो होते हैं तत्पुरुष समास में पाए जाते हैं, इसलिए इस तत्पुरुष समास के 6 भेद होते हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी सही है। प्रश्न नंबर 4 कह रहा है किस समास का पहला पद कारक होता है। किस समास का पहला पद कारक होता है? ए कह रहा है कर्मधारय, बी कह रहा है बहुव्रीहि, सी तत्पुरुष और डी द्विगु समास। तो हम आपको बताना चाहेंगे स्टूडेंट्स, तत्पुरुष समास का पहला पद कारक होता है। ठीक है, तत्पुरुष समास का पहला पद कारक होता है। तो यहां इस प्रश्न नंबर 4 का ऑप्शन सी सही है।
प्रश्न नंबर 5 कह रहा है अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। ए ऑप्शन कह रहा है बाकलम, बी कह रहा है सूर्योदय, सी कह रहा है आप बीती और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो यहां इस प्रश्न का जो ऑप्शन सही ऑप्शन है स्टूडेंट्स वो है ए, अव्ययी भाव समास का उदाहरण है बाकलम। ठीक है, बाकलम का मतलब होता है कलम के साथ। ठीक है, अब हम आपको बताना चाहेंगे कि अव्ययी भाव जो समास होता है इसमें मुख्य रूप से जो 6 समास होते हैं इनमें से मुख्य रूप से अव्ययी भाव समास की दो पहचान होती है। एक तो यह होती है कि यदि किसी समस्त पद का उपसर्ग यदि प्रत्यय आता है आ, बे, ब, बा, यथा, अनु इत्यादि जो उपसर्ग आते हैं जिस समस्त पद में, तो समझ लीजिए वहां अव्ययी भाव समास होता है। तो यहां जो बाकलम है इसका उपसर्ग क्या है, बा दिया हुआ है। ठीक है, बा, ब और बे, ये तीन उपसर्ग होते हैं। अगर किसी शब्द के आरंभ में आते हैं उपसर्ग के रूप में तो समझिए वो अव्ययी भाव समास होता है। ठीक है, दूसरी इसकी पहचान ये और होती है कि जब शब्द की आवृत्ति होती है, यदि किसी शब्द की आवृत्ति होती है, आवृत्ति का मतलब आप समझते हैं दोहराना, यदि किसी शब्द को दोहराया जाता है तो वहां भी अव्ययी भाव समास होता है। ठीक है, प्रश्न नंबर 6 देखते हैं। प्रश्न नंबर 6 कह रहा है कि वह दर दर भटकता है, रेखांकित शब्द में समास है। तो रेखांकित शब्द जो है छात्रों वो क्या है, दर दर, ये रेखांकित शब्द है। यहां दर दर को पूछा गया है इसमें कौन सा समास है। ए ऑप्शन कह रहा है द्विगु समास, बी कह रहा है बहुव्रीहि, सी कह रहा है कर्मधारय और डी कह रहा है अव्ययी भाव समास। तो जैसा कि अभी हमने लास्ट प्रश्न में आपको बताया था कि जब शब्द की आवृत्ति होती है तो वहां अव्ययी भाव समास होता है। यदि परीक्षा में आपके में आ जाता है जैसे दर दर या दिनों दिन, ठीक है, तो आप समझ लीजिए कि वो अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। ठीक है, तो यहां इस प्रश्न 6 का जो सही ऑप्शन है वो है डी, अव्ययी भाव समास। इसके बाद प्रश्न नंबर 7 देखते हैं। ये कह रहा है सभा भवन शब्द में समास है। कह रहा है सभा भवन में, सभा भवन शब्द में समास है। ये सभा भवन दिया हुआ है प्रश्न में, इसमें सब पूछा गया है कि कौन सा समास है, किसमें, सभा भवन में। ए ऑप्शन कह रहा है करण तत्पुरुष, बी कह रहा है कर्म तत्पुरुष, सी कह रहा है संप्रदान तत्पुरुष और डी कह रहा है संबंध तत्पुरुष।
तो जैसा कि स्टूडेंट्स हमने आपको अभी बताया था आरंभ में कि तत्पुरुष समास के 6 भेद होते हैं। वो होते हैं केवल कर्ता कारक को छोड़ के और संबोधन कारक को छोड़ करके बकाया जो 6 होते हैं वो होते हैं। उसमें कर्म कारक, कर्ण कारक, संप्रदान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, ये सब पाए जाते हैं। अब यहां देखना है कि अगर किसी समस्त पद में देखते हैं कि कौन सी विभक्ति का मेल खा रहा है। अब यहां हम जैसे हमने देखा सभा भवन लिखा हुआ है, तो हम यहां देखेंगे कि सभा के लिए भवन, सभा भवन किसके लिए, सभा का मतलब होता है मीटिंग, सभा, सभा के लिए जो भवन होता है उसे हम सभा भवन कहते हैं। तो के लिए किसकी विभक्ति है, वो है संप्रदान, संप्रदान कारक की। तो यहां इस प्रश्न का ऑप्शन सी सही हो जाता है, संप्रदान तत्पुरुष। तो इसमें स्टूडेंट्स आपकी समझ में आ गया होगा, जिस कारक की विभक्ति अगर शब्द में मेल खा रही है तो समझ लीजिए कि वही समास होता है तत्पुरुष का, वही उपभेद होगा। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर 8। यहां देखेंगे प्रश्न कह रहा है आप बीती शब्द में समास है। ठीक है, अब यहां भी एक शब्द दिया हुआ है आप बीती, इसके पूछा है इसमें कौन सा समास है। तो जैसा कि अभी हमने बताया था आपको, इसमें आप विभक्ति देखेंगे कौन सी विभक्ति मेल खा रही है। जैसे अगर हम कहें कि आप पर बीती, आप पर बीती, तो मैं, पे, पर, ये किसकी विभक्तियां होती हैं? ये होती हैं अधिकरण कारक की। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि इस चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है ऑप्शन, ए ऑप्शन सही है, यहां अधिकरण तत्पुरुष है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर 9। प्रश्न नंबर 9 कह रहा है दही वड़ा शब्द में समास है। दही वड़ा कौन से शब्द में पूछा है? दही वड़ा शब्द में पूछा है, समास कौन सा है? दही वड़ा। अब हम फिर वही क्रिया दोहराएंगे, देखते हैं यहां कौन सी विभक्ति का मेल हो रहा है। जैसे हम अगर कहें कि दही में बड़ा, दही बड़ा क्या होता है? जो बड़ा होता है दही में पड़ा होता है, तो दही में बड़ा, तो मैं विभक्ति किसकी होती है? तत्पुरुष की होती है। या देखो, न तो कर्मधारय में विभक्तियां कारक होते हैं, न बहुव्रीहि में होते हैं, और ये डी ऑप्शन दिया है इसमें से कोई नहीं है तो हो ही नहीं सकता ना। तो सी ऑप्शन में तत्पुरुष दिया है, और तत्पुरुष समास ही ऐसा है जिसमें कारक और विभक्तियों से जो संबंधित है। ठीक है, तो इस प्रश्न का, प्रश्न नंबर 9 का जो सही आंसर है वो है सी, तत्पुरुष। इसके बाद प्रश्न नंबर 10 फिर देखते हैं, यहां लिखा है पुरुष सिंह शब्द में समास है। पुरुष सिंह यह शब्द दिया हुआ है, देखेंगे आप, पुरुष सिंह, इसमें कौन सा समास है पूछा गया पुरुष सिंह में। तो यहां कर्मधारय, बहुव्रीहि, तत्पुरुष या इनमें से कोई नहीं। तो आप देखेंगे कर्मधारय का क्या होता है, कर्मधारय में पहला पद विशेषण होता है और दूसरा विशेष होता है, तो ऐसा नहीं है। यहां बहुव्रीहि में क्या होता है, ना पहला पद प्रधान होता है ना दूसरा पद प्रधान होता है और कोई तीसरा पद प्रधान होता है, तो ऐसा भी यहां कुछ नहीं है। ठीक है, अब ऑप्शन बचा सी, तत्पुरुष समास। तो तत्पुरुष समास में आप समझते हैं कि यहां संबंध किससे होता है, कारक और विभक्तियों से संबंधित होता है तत्पुरुष समास। तो इसमें देखते हैं कि कौन सी विभक्ति का मेल हो रहा है। तो पुरुष सिंह, हम कह सकते हैं कि पुरुषों में सिंह, किसमें, पुरुषों में सिंह, मतलब पुरुषों में शेर, सिंह का मतलब क्या होता है, शेर। तो पुरुषों में सिंह, अब मैं जो है विभक्ति किस कारक की है, वो मैं पेपर अभी बताया था हमने, किस कारक की है बताइए, अधिकरण, है ना। तो अधिकरण अब समझ गए होंगे आप, यहां इस प्रश्न का ऑप्शन कौन सा सही है, सी, तत्पुरुष समास है। प्रश्न नंबर 11 देखेंगे स्टूडेंट्स, ये कह रहा है माखन चोर किस समास का उदाहरण है। माखन चोर किस समास का उदाहरण है। आप देखेंगे यहां अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, इनमें से कोई नहीं। एक नजर फटाफट डालते हैं, अव्ययीभाव समास देखते हैं इसमें है या नहीं है। देखिए अव्ययीभाव समास में जैसे हमने बताया कि दो पहचान होती है, एक तो उपसर्ग होता है उसमें प्रति, बा, ब, बे, आ, अनु, ये सब इसमें नहीं है, ऐसा कोई भी उपसर्ग नहीं है माखन चोर में नहीं है। दूसरा इसकी पहचान क्या बताया हमने, इसकी पहचान ये और होती है जब किसी शब्द की आवृत्ति होती है, दोहराया जाता है, तो यहां भी ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, कर्मधारय में एक विशेषण होता है और एक विशेष होता है, तो यहां एक विशेषण विशेष या नहीं है, पहला पद विशेषण नहीं है ना। अच्छा, अब आता है तत्पुरुष समास। तो तत्पुरुष समास फिर देखेंगे हम, यहां जो है वही कारक और विभक्ति से संबंधित है ये समास। तो हम देखेंगे माखन चोर में कौन सी विभक्ति का मेल खा रहा है, है ना, मेल कौन सी विभक्ति मेल हो रही है। तो माखन को चुराने वाला, हम इसको कह सकते हैं कि माखन चोर का मतलब क्या है, माखन को चुराने वाला। तो यहां माखन के साथ कौन सी विभक्ति हो रही है, को, है ना, जो कर्म तत्पुरुष है यहां। तो ये कर्म तत्पुरुष जो है किसका भेद है, तत्पुरुष का है। तो इस प्रश्न का सही ऑप्शन है तत्पुरुष। ठीक है स्टूडेंट्स, इसके बाद प्रश्न नंबर 12 आता है, लिखा है महौषधि किस समास का उदाहरण है। महौषधि किस समास का उदाहरण है।
अब आप देखेंगे किसके बारे में पूछा गया है, महोषध के बारे में पूछा गया है कि महोषध किस समास का उदाहरण है। देखते हैं पहले कर्मधारय। कर्मधारय में जैसा कि अभी हमने बताया था आपको क्या होता है, पहले कर्मधारय देख लेते हैं। कर्मधारय में पहला समास, पहला पद जो होता है वो कैसा विशेषण होता है और दूसरा विशेष होता है। अब हम इनको अलग अलग करेंगे तो क्या हो जाता है, महान है जो औषधि, यानी महान क्या है, एक विशेषण है जो औषधि की विशेषता बता रहा है, औषधि महान है, तो महान है जो औषधि। अब इसमें तीसरा कोई पद नहीं बन रहा है, अगर तीसरा पद बनता होता तो बहुव्रीहि हो जाता। तो यहां समझ गए आप कौन सा समास है। इस प्रश्न नंबर 12 का ए ऑप्शन सही है, इसमें कर्मधारय है क्योंकि पहला पद जो है वो विशेषण है और दूसरा पद विशेष है। देखते हैं प्रश्न नंबर 13। प्रश्न नंबर 13 कह रहा है कि चतुर्वेद किस समास का उदाहरण है। चतुर्वेद किस समास का उदाहरण है। आप देखिए इस शब्द पे आप फोकस डालेंगे चतुर्वेद पर, ठीक है। चतुर्वेद के बारे में पूछा गया है। आप देखिए बहुव्रीहि समास में क्या आप समझते हैं कि पहला पद और दूसरा पद प्रधान ना होकर के कोई तीसरा पद प्रधान होता है। द्विगु समास क्या होता है, द्विगु समास की पहचान परिभाषा क्या है, पहला पद इसका संख्यावाचक होता है और दूसरा संज्ञा होता है। तो आप देखिए यहां चत का मतलब चार, वेद का मतलब वेद है, चार वेदों का समूह, तो चार वेदों का समूह जिसको हम क्या कहते हैं, चतुर्वेद कहते हैं, ठीक है। चारों वेदों के समूह को क्या कहते हैं हम, चतुर्वेद कहते हैं। अगर प्रश्न आ जाता है आपका एक शब्द लिखने के लिए, वन वर्ड है ना, अनेक शब्दों का एक शब्द, तो क्या है, अगर आ जाता है कि चार वेदों का समूह तो आप क्या लिख देंगे, चतुर्वेद, वो लिख देंगे। और यहां कौन सा समास है इस प्रश्न का, बी ऑप्शन सही है, यहां द्विगु समास है, ठीक है। इसके बाद प्रश्न नंबर 14 स्टूडेंट चाह रहे हैं, कह रहे द्वंद्व समास का उदाहरण है। किसका, देखेंगे आप फोकस डालेंगे इस शब्द पर, द्वंद्व समास, ठीक है। द्वंद्व समास का उदाहरण है पाप पुण्य, दिनों दिन, शिव या इनमें से कोई नहीं। तो द्वंद्व समास को आप समझते हैं कि दोनों ही पद समान होते हैं, उसकी मुख्य पहचान क्या है कि दो समस्त पद के बीच में योजक का चिन्ह पाया जाता है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे प्रश्न नंबर 14 का सही ऑप्शन है वो ए है, पाप पुण्य। अंतिम प्रश्न है स्टूडेंट्स, कह रहा है कि बीड़ा पाड़े किस समास का उदाहरण है। ए ऑप्शन कह रहा है बहुव्रीहि, बी कह रहा है कर्मधारय, सी कह रहा है अव्ययी भाव, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए बीड़ा का ये स्टूडेंट्स आपको हल करना है और इसका जो चारों में से ए बी सी डी जो भी ऑप्शन होता है सूटेबल वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। थोड़ा सा हम संकेत देंगे इस प्रश्न के बारे में आपको। बीड़ा का मतलब जानते हैं, बीड़ा होती है, और पांड का मतलब होता है हाथ। अब देखिए अब आप समझ गए होंगे कि इसमें कौन सा समास है। ठीक है, तो इस समास का जो आंसर है आपको देना है कमेंट बॉक्स में स्टूडेंट्स। और इससे पहले वीडियो में एक प्रश्न हमने छोड़ दिया था जिसका सही आंसर है, प्रश्न था उससे पढ़ा नहीं जाता, उससे पढ़ा नहीं जाता। उस प्रश्न का ए ऑप्शन सही है, ये भाववाचक है। ठीक है, भाववाचक है, ए ऑप्शन सही है इसका। और इस क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख के देंगे, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका आंसर बताएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, और जुड़े रहिए हमारे साथ 24 जनवरी तक लगातार UPP MISSION 18-19 में। ठीक है, आपका स्वागत है और हमारा वीडियोस आपको पसंद आया होगा स्टूडेंट्स, उम्मीद है, तो लाइक या सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। ठीक है, और लगातार हम इसी तरीके से चैप्टर वाइज आपका अभ्यास कराते रहेंगे। धन्यवाद।